राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel पर। तो आज हम बहुत ही प्यारा और बहुत ही सिंपल तरीके से एक Travel bag बनाएँगे और वो Travel bag हम सिर्फ वेस्ट ऑफ फैब्रिक और आटा बैग और हमारे घर में पुरानी बेडशीट होती है हम उससे बनाएँगे। हमारे घर में देखिए इस तरीके का पुराना सामान होता है, जैसे पुराने पिलो कवर या फिर पुरानी बेडशीट या फिर सिंपल सा कोई भी कुर्ती का कपड़ा या फिर पुराना कोई भी दुपट्टा, कोई भी कपड़ा आप ले सकते हैं और आप अपना Travel bag रेडी कर सकते हैं। तो आज मैं पुराने कपड़ों का इस्तेमाल करके बहुत ही बिग साइज का एक Travel bag बनाने वाली हूँ। आप उसमें आसानी से अपनी 10 से 12 जोड़ी कपड़े रख सकते हैं और ट्रैवल में बहुत ही अच्छा रहेगा। देखिए सिंपल तरीके से हम बिल्कुल Travel bag बनाएंगे और इसको आप आसानी से बना सकते हैं, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, सिर्फ एक पीस से बनाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो ये देखिए यहाँ पर मैंने मेन फैब्रिक ले लिया है, राइस बैग ले लिया है और नीचे मैंने बेडशीट का कपड़ा लगाया है। आप कोई भी कॉटन का कपड़ा लगा सकते हैं या फिर कोई पुरानी कुर्ती का भी लाइनिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं इस तरीके से इस पूरे पीस को क्विल्ट करके रेडी कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पर हमारा पीस बिल्कुल रेडी हो गया है। ऊपर मेन फैब्रिक है, बीच में राइस बैग है और नीचे लाइनिंग है। तो यहाँ पर देखिए 29 इंच इसकी चौड़ाई है और 25 इंच इसकी लंबाई है। तो हमारा एक पीस क्विल्ट होकर रेडी हो गया है, हम इसी का ही यूज़ करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं इस पीस को देखिए डबल फोल्ड करके रखूँगी, देखिए इस तरीके से, और हमें बिल्कुल सेंटर में इसमें निशान लगाना है। तो अच्छे से इसको देखिए सेट करके रखें और यहाँ पर देखिए मैं दोनों साइड इसमें सेंटर में निशान लगा लूँगी और ओपन करके हमें इस निशान को पूरा ड्रॉ कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर हमने पूरा निशान लगा लिया है। अब देखिए दूसरी साइड से भी हम एज it is इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर भी हम बिल्कुल सेंटर में निशान लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर भी मैंने सेंटर में निशान लगा लिया है और इसे भी हम लंबाई में इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। तो हमारा देखिए क्रॉस बन गया है बिल्कुल सेंटर में।
अब यहाँ पर हम दो पीसेस कट करेंगे एट बाय एट इंच के। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो पीसेस ले लिए हैं।
यहाँ पर देखिए हम एट इंच चौड़ी ही अपनी जिप ले लेंगे। ये देखिए मैंने पीस को सीधा रखा और जिप को इस तरीके से मैं उल्टा रख के यहाँ पर सिलाई लगा लूँगी। तो देखिए सिलाई लगाकर अब इसे पलटते हुए मैं यहाँ पर देखिए टॉप स्टिच लगा लूँगी। एक टॉप स्टिच लग गई है हमारी। और अब देखिए दूसरा जो पीस है हम इसको उल्टा करके रखेंगे अपने सीधे पीस पर। देखिए इस तरीके से ऊपर वाली साइड रखेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए सिलाई लग गई है। अब इसे पलटते हुए हम यहाँ पर देखिए थोड़ी सी पाइपिंग की तरह इसे निकाल लेंगे पीस को ऊपर की साइड। ये देखिए इस तरीके से हम सेट कर लेंगे, जिप को सेंटर में रखेंगे और यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से देखिए सेट करके रख लिया है। और अब हमें चारों साइड इसमें देखिए सिलाई लगानी है।
यहाँ पर। तो देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब इसमें देखिए साइड से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हम उसको कट कर देंगे। ये देखिए साइड से जो चेन है एक्स्ट्रा हम उसको भी कट कर देंगे। तो बैग में लगाने के लिए हमारी एक पॉकेट रेडी हो गई है और हम एक ही पॉकेट से देखिए दो पॉकेट बनाएँगे। वो देखिए बाद में मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले जो बचा हुआ पीस था नीचे का तो मैं इसे देखिए डबल फोल्ड करके रख लूँगी और यहाँ से हम इसको कट करके दो पीसेस कर लेंगे इसके। तो हम यहाँ पर देखिए इस पीस को हैंडल के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आपके पास ज़्यादा कपड़ा नहीं है तो आप रेडीमेड भी ले सकते हैं या फिर मिक्स एंड मैच करते हुए कोई दूसरा कपड़ा भी ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक बार और फोल्ड करते हुए चार पीसेस कर लिए हैं। तो इस तरीके से देखिए दो पीसेस को हम एक साथ जॉइंट करेंगे तो हमारी एक लंबी स्ट्रिप बन जाएगी। और यहाँ पर मैं दोनों पीसेस को इसी तरीके से रेडी कर लूँगी। और अब देखिए हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और यहाँ पर देखिए डबल फोल्ड करते हुए मैं यहाँ पर सिलाई लगा के इसको फिनिश कर लूँगी तो हमारी दो स्ट्रिप्स बन जाएँगी। ये देखिए हमने यहाँ पर हैंडल्स अपने रेडी कर लिए हैं। और इनकी मैं आपको लंबाई बताना चाहूँगी तो लंबाई 55 इंच है। मैंने थोड़ी लंबी रखी है, आप 50 इंच तक भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मेरी स्ट्रिप्स रेडी हो गई है। अब हम अपना मेन फैब्रिक ले लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर देखिए जो 25 इंच वाली साइड है ना, यहाँ पर देखिए हम बिल्कुल थ्री इंच पर निशान लगाएँगे सेंटर से। ये देखिए इस तरीके से सेंटर से हमने थ्री इंच दूरी पर एक निशान लगा लिया है। और अब अपनी पॉकेट ले लेंगे। पॉकेट को भी देखिए इस तरीके से हम सेट करेंगे। उससे पहले देखिए हम यहाँ पर सेंटर में निशान लगाएँगे और दूसरी साइड भी हम सेंटर में निशान लगा लेंगे। तो ये देखिए हमारा सेंटर में निशान लग गया है। अब हम देखिए इस तरीके से इसे फोल्ड करके रखेंगे और यहाँ पर हम पिनअप कर देंगे। ये देखिए अच्छे से हमने इसको फोल्ड कर दिया है और पिंस लगा दिए हैं। अब हम देखिए यहाँ पर तीन साइड इसमें सिलाई लगाकर इसको फिनिश कर लेंगे। और अगर आप चाहें तो देखिए दूसरी साइड भी एज it is इसी तरीके से पॉकेट लगा सकते हैं। मैंने एक साइड लगाई है तो यहाँ पर देखिए हमारी पॉकेट लग गई है। तो देखिए इस तरह हमारी दो पॉकेट्स बनी है, एक हमारी जिप वाली पॉकेट है और एक हमारी बिना जिप वाली पॉकेट है। तो हमारी दो पॉकेट बन गई हैं। तो मैंने एक साइड ही लगाई है, आप दोनों साइड भी लगा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम अपनी हैंडल्स ले लेंगे। हैंडल को देखिए बिल्कुल सेंटर में जो निशान है वहाँ से हम रखना स्टार्ट करेंगे और पिनअप कर देंगे हम इसको। और दूसरी साइड से घुमाते हुए हम सेंटर वाले निशान पर रखकर पिनअप कर देंगे इसको। ये देखिए इस तरीके से। तो हम दोनों साइड देखिए इसी तरीके से अपने हैंडल्स लगाएँगे और पॉकेट से ऊपर हमने दो इंच पर निशान लगाया है, यहाँ तक हमें सिलाई लगानी है। और अब देखिए दूसरी साइड भी मैं हैंडल को सेंटर से रखना स्टार्ट करूँगी।
और दूसरी साइड देखिए सेंटर पर ही इसको रख दूँगी। अब देखिए एक साइड तो हमने पॉकेट लगाई है, दूसरी साइड भी हम नाप लेंगे कि कितनी दूरी तक हमें सिलाई लगानी है। तो देखिए यहाँ से इलेवन पॉइंट फाइव इंच पर हमने नाप लिया है और यहाँ पर हम इलेवन पॉइंट फाइव इंच तक ही निशान लगा लेंगे। यहाँ तक हमें सिलाई लगानी है। और अब देखिए यहाँ पर हम देखिए पूरा इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। दोनों साइड हम इस तरीके से सिलाई लगाकर इसको फिनिश कर लेंगे। तो देखिए हमारी सिलाई लग गई है और हमारे हैंडल्स भी लग गए हैं दोस्तों। ये देखिए, और अब देखिए यहाँ पर हम ज़िप लगाएँगे। तो ज़िप मैंने देखिए ले ली है, थोड़ी सी बड़ी लें, दोनों साइड से आधा आधा इंच या एक इंच एक्स्ट्रा लें। तो यहाँ पर देखिए ज़िप को मैंने सीधी साइड उल्टा करके रखा है और सिलाई लगा ली है एक। तो देखिए सिलाई हमारी लग गई है। और अब देखिए मैंने बेडशीट में से थ्री इंच चौड़ाई में कपड़ा लिया है और इसको देखिए इस तरीके से रखते हुए मैं यहाँ पर सिलाई लगा लूँगी। तो देखिए सिलाई हमने लगा ली है और अब हम इसे पलटेंगे। तो पीछे की साइड से भी बिल्कुल फिनिशिंग से हमारी ज़िप लगेगी और इस तरीके से देखिए दबाते हुए अच्छे से यहाँ पर हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए हमने टॉप स्टिच लगा ली है दोस्तों और अब इसे पलटेंगे हम और यहाँ पर देखिए इसे अंदर की साइड फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ पर भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों साइड हमारी ज़िप बहुत ही फिनिशिंग के साथ लग जाएगी दोस्तों। ये देखिए। और अब देखिए दूसरा तरीका कुछ इस तरीके से है। हम यहाँ पर देखिए इस तरीके से दूसरा सिरा रखेंगे और अच्छे से सेट करके रख लिया है हमने। और अब यहाँ पर सिलाई लगाने से पहले हम स्ट्रिप को भी साथ में ही रख लेंगे और यहाँ पर साथ साथ हम सिलाई लगा देंगे। तो इससे हमारी दोनों चीज़ें एक साथ ही सिल जाएँगी, ज़िप भी और ये लाइनिंग भी। तो देखिए दोनों को हमने जोड़ लिया है और अब देखिए इस तरीके से ज़िप को ओपन कर लें और यहाँ पर देखिए इसको फोल्ड करते हुए देखिए पीछे की साइड ऐसे दबाकर और यहाँ पर हम इसमें टॉप स्टिच लगाकर इसी तरीके से फिनिश कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर अच्छे से हमने दोनों साइड से फिनिश कर लिया है। अब हम देखिए इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम रनर ऐड कर देंगे दोस्तों। तो रनर ऐड हमने कर दिया है और अब हम देखिए साइड से जो एक्स्ट्रा है ना इसमें जिप वगैरह तो हम उसको कट करके फिनिश कर लेंगे। ये देखिए और दूसरी साइड से मैं इसी तरीके से फिनिश कर लूँगी और अब हम इसे पलट लेंगे। तो पलट कर हमें बिल्कुल जो हमने सेंटर में निशान लगाया है ना, हमें उस पर ही अपनी ज़िप को रखना है। ध्यान रखें दोनों साइड देखिए हमने बिल्कुल सेंटर पे अपनी ज़िप को रखा है और यहाँ पर देखिए लंबी सिलाई लगा देंगे। सिलाई हमने लगा दी है और अब देखिए यहाँ पर हमें चारों कॉर्नर्स पर थ्री बाय थ्री इंच के बॉक्सेस बनाने हैं दोस्तों।
तो हमने सिर्फ, मैं आपको बताना चाहूँगी, एक पीस से बहुत ही अच्छा बिग साइज़ का अपना Travel bag बनाया है और सिर्फ एक पीस चाहिए और बहुत ही सिंपल, बहुत आसान तरीका है ये Travel bag बनाने का। और इसकी ज़िप मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगी, ज़िप काफ़ी नीचे तक खुलती है और बहुत ही अच्छा स्पेस है, क्योंकि मोस्टली ऐसा होता है जो बैग्स होते हैं Travel bag, उनकी ज़िप ज़्यादा नहीं खुल पाती, लेकिन इस तरीके से अगर आप Travel bag बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे से हमारी ज़िप बिल्कुल साइड से ओपन होगी। तो यहाँ पर चारों कॉर्नर्स देखिए मैंने थ्री बाय थ्री इंच पर कट कर लिए हैं, ये देखिए इस तरीके से। और अब हमें यहाँ पर कॉर्नर्स को पकड़ते हुए बेस बनाना है। देखिए इस तरीके से हम चारों साइड से पकड़ेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे चारों कॉर्नर्स पर, और दोस्तों हमारा बैग बनकर रेडी हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल तरीका है। तो यहाँ पर देखिए मैंने शॉपिंग बैग होता है ना, उसकी स्ट्रिप्स ले ली थी और इसको फिनिश कर लिया है। तो देखिए कुछ इस तरीके से लुक आया है हमारे Travel bag का और बहुत ही अच्छा स्पेस है, मैं आपको दिखाना चाहूँगी देखिए। और यहाँ पर हमारी दो पॉकेट्स बन गई हैं साइड में, ये देखिए इस तरीके से आप दोनों साइड पॉकेट्स बना सकते हैं। और मैंने एक साइड बनाई है, लेकिन आप चाहें तो दोनों साइड बना सकते हैं। और इसका स्पेस बहुत ही अच्छा है दोस्तों। और ये देखिए साइड से इस तरीके से है। और यहाँ पर देखिए ज़िप इसकी, और ये देखिए दूसरा साइड इसका ये है, ये देखिए। और नीचे की साइड से देखिए इसका बेस इस तरीके से आया है दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों जो इसकी जिप है ना वो साइड से बहुत ही अच्छे तरीके से लगी है। ये देखिए पूरा ओपन हो रहा है इस तरीके से, और साइड से देखिए जिप बिल्कुल नीचे तक लगी हुई है। और इस तरीके से अगर आप लगाएंगे ना तो आपका बैग बहुत अच्छे से खुल पाएगा। ये देखिए। और अब देखिए हम इसमें अपने कपड़े रखेंगे, हम कितने कपड़े रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने काफ़ी कपड़े इसमें रख के दिखाए हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो हमने यहाँ पर एट जोड़ी कपड़े रखे हैं और इसमें बच्चों के बहुत सारे कपड़े रख सकते हैं आप। तो ये देखिए हमारा Travel bag दोस्तों बनकर रेडी है। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट में, और पसंद आया है तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। तो ये देखिए इस तरीके से हमारे बैग का फाइनल लुक है दोस्तों। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगी मैंने इस बैग के हैंडल्स थोड़े बड़े बनाए हैं, क्योंकि मोस्टली ऐसा होता है जब भी हम Travel bag बनाते हैं तो उसके हैंडल छोटे होते हैं, लेकिन मैंने इतने बड़े बनाए हैं कि हम उसको शोल्डर पे आसानी से हैंग कर सकते हैं। क्योंकि मोस्टली ऐसा होता है हम Travel bag को हैंग नहीं कर पाते तो देखिए इस तरीके से हम शोल्डर पे हैंग कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे से हैंग हो जाता है और आप इस तरीके से हैंडल्स छोटे भी बना सकते हैं और बड़े भी। और सेम मेथड से आप Travel bag भी छोटा भी बना सकते हैं और इससे बड़ा भी Travel bag बना सकते हैं। तो सामने से देखिए इसका लुक इस तरीके से आया है दोस्तों। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों। Bye bye.